हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हुग आने इन सिक्सिपू और आप देकर अपना फेटी चैनल एट्यूजेट कॉंजेट दोस्तों आज की वीडियो में हम आप से बात करने वाले हैं कि घुटका पानमसाला की एजेंसी आप कैसे लेंगे इस वीडियो को बनाने का मतलब सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ बिजनस की नौलेज है किसी भी गुटका का प्रचार करना नहीं है गुटका स्वास्त के लिए हानिकारक होता है किसी भी गुटके का प्रचार करना इस चैनल का उद्देश से नहीं सिर्फ और सिर्फ बिजनस से related कि इस तरीके का अगर आप business करना चाहते हैं तो क्या-क्या आपको जानना चाहिए क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जो business शुरू कर देते हैं जानकारी नहीं होती है पैसा उनका बरबात हो जाता है किसी के कहने के वज़े से इस वज़े से business की पूरी जानकारी आपके पास होनी चाहिए अगर आप business करना चाहते हैं इस वीडियो को वही लोग जाता तर देखेंगे जो इस तरीके की business इंट्रेस्ट राक्त हो तो सिफ पूर सिफ ये वीडियो education business purpose के लिए बनाई गई गई है ठीक है दोस्तों पान मसाला क्या है? पान मसाला की agency क्या होती? पान मसाला की agency means ये होता है कि जब भी आप किसी भी पान मसाला जैसे की brand पान मसाला जो की कमला पसंद आता है, वीमल आता है, रास्री आता है, रजनी गंद आता है इसके अलों और भी बहुत ऐसे गुटके आते हैं ज इससे रिलेटेड जो वोल सेलर होते हैं उनको सप्लाई करना पड़ता है तो अलग-अलग कंपणी अपना अलग-अलग इन्वेस्मेंट होता है अब इस तरीकी का बिजनस करने के लिए आपको किस लाइसेंस की ज़रूरत है सबसे पहले यह जाना जूरूर आपको गुटके क सिंबर लेना निवार और यह फूद लाइसेंस के तहद जाते कि खाने वाली चीजेंट फूद लाइसेंस जो लाइसेंस होता है ट्रेइड लाइसेंस यह सारी लाइसेंस आपके पास होने चीज़िए एक आपका आप कामर्चियल वैन भी होना चाहिए, जो कि आपके पास जब गारी रहेगी, तभी तो आप माल सप्लाई करेंगे, ठीक है, तो इसके लिए आप नई भी ले सकते हैं, फैनेंस करा के ले सकते हैं, सेकेंड रैन ले सकते हैं, कुछ टाइंग आप भाड़े पर भी काम कर सकते जैसा आपका मन करें उस देजाब से, हलाकि किसी ब्रांड कमपनी का लेंगे, तो क्योंकि इसका, देखिए, कमपनी काफी मेहनत करती है, एडवर्टीजमेंट में, तो इसके प्रोड़क्ते बिखते हैं, जो कि ब्रांड गुटके, जिसको सभी लोग जानते हैं, ठीक है, तो आपको बहुत जादा मेहनत नहीं करनी पड़ते हैं, इसको बेचने के लिए, सिर्फ और सिर्फ दिमाग लागाना है, कि हमारा प्रोड़क्त कैसे भी के, और कितना बढ़ी आप सप्लाई करते हैं, ठीक है, इसके लिए आपको क्या-क्या चीजे होनी चीज़िए, पहल अगर आप गुटके का डिस्टिवूशन सिप लेते हैं, तो इसमें अच्छा खासा पैसा आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इसकी सेल बहुत ज़्यादा है, भिकता बहुत ज़्यादा है, तो आपको इन्वेस्मेंट लगाना पड़ेगा, ठीक है, पैसा एक म बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लाइसेंस मैंने बताई दिया, ठीक है, गाड़ी आपके पास होनी चाहिए, इन्वेस्मेंट अब कितना लगेगा, देखिए ये इन्वेस्मेंट जो होता है, वो डिपेंड करता है कि आप किस कमपनी का लेते हैं, और उस कमपनी का कितना स्थेल है, जैसे कि कमला पसंद हो गया, आपके रिये में बिखता है कितना है, विमल आपके रिये में कितना बिखता है, रजनी गंदा आपके रिये में कितना बिखता है, रास्त्री हो गया, पान विलाश हो गया, बहुत तरीकी का और भी मसाले आते हैं, ठीक है, तो डिप बढ़ना पड़ेगा उसका सेल कीतना है ठीक है यह बहुत ज्यादा ज़रूरी है कि आप इससे जानिए कंपनी जितना बता रहे उतना ही नहीं आपको लेने अगर आपके भाई दिखिए ब्रांड है उसकी लेने के लिए हजार लोग तैयार है तो जिसके पास पैसा होगा तो कि मैंने पहले ही होता है पैसा होना जरूरी है भाई इस बिजनस के लिए तो मिनिमम्म पैसा अगर हम बात करें तो दस थे जीज़ाग करना है कुछ नहीं रखना है बिल्बूप आपको इन्वाइस बनाना ठीकिए आपकर सकते हैं अग्रोसेस इसका यह है एके ले लेदे लोगों को आप supply करेंगे wholesaler, retailer, profit margin जो होती है इसमें, कितना percent आप बचा पाएंगे, यही main सवाल होता है, क्योंकि investment आपने लगा दिए, इतना खर्चा आप करेंगे, अब भई, फायदा कितना होता है, तो फायदा अगर आप सुनेंगे, तो आप चौक जाएंगे, आपको बहुत कुछ बताती है, लेकि उसमें अपने खर्चे भी निकालने हैं, और competition है, क्योंकि wholesaler को सस्ता चीए माल, क्योंकि wholesaler और retailer आप से product लेगा, और किसी एरिये में अगर हो सस्ता पागया, तो वहां से लेगा, तो इस वज़ए से जो margin होती हो कम हो जाती है, अगर company 5% भी तो यह लड़ते लड़ते हैं कि 2-3% बचाना मुस्किल हो जाता है, क्योंकि competition बहुत जादा है, जैते कमला पसंद किसी एरिये में अगर, माले जी एक packet 166 रुपय का मिल ला है, और आपने 166 रुपय की आप बेच रहे हैं, तो 166 रुपय लेगा कि 166 रुपय वाला लेगा एक रुपय काफे माइने रखता है, क्योंकि इसमें एक रुपय, दो रुपय, डेड़ रुपय कही profit margin होता है, मतलब डिम्बे पीछे, packet पीछे, तो इतने ही margin होता है, लेकिन क्योंकि sale बहुत जादा है, ठीक है, sale बहुत जादा है, इस वज़े से यह margin जादा हो जाती है, जैसे कि आपने अगर महिने भी 20,00,000 का sale कर दिया और 5% नहीं आप, तो 3% भी अगर आप margin लेखते हैं, तो भी बहुत कमा लेंगे आप, ठीक है, तो देखिए, अगर देखा जादा है, तो पचाएजार से एक लाग दुपय आप आराम से इस तरीकी agency में कमा सकते हैं, इसम जो आप कमा रहे हैं, वो डेली का प्राफिट हो गया, ठीक है, तो बहुत लोग ऐसे हैं, क्योंकि देखिए, cash flow के दंदे में लुक्सान नहीं हो, कम margin में इती है, लेकिन क्योंकि आगया पैसा, अच्छा, आपका पूजी भी आगया, प्लस प्राफिट भी आगया, डेली क ठीक है, तो यह काम तब होगा, जब आप ब्रांड गुटके के अगया, अगर आप लोकल गुटके के अगया लेते हैं, तो आपका फसने का चांस पूरा है, क्योंकि देखिए, जो गुटका बिजनस आपको चलाना नहीं है, पहली चीज, क्योंकि पैसा आप लगा रहे हैं बिजनस चलाने का काम आपका नहीं, कमपनी आपका वटीस में करती है, तो ठीक है, लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं, जो नान गुटके में भषचा जाते हैं, नान बांड, तो ऐसा नहीं कँ настा है, नान बांड अगर शुरू कर रहा है, क्योंकि एगर दे रही है, या बहुत क तो आपके गया तो ऐसा नहीं करना है क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं क्योंकि कंपणी एक यह पहुची नहीं हम भी आप आए हैं करेंगे यह करेंगे वह करेंगे स्कीन दे रहे हैं आपको इससे क्या मतलब यार विडियो यह जनकरी आपको समझ में आए होगी क्या चीज समझ में नहीं आई क्या और विजनस इस तरीकी का एजेंसी लेने में समझना चाते हैं क्योंकि कोई सब्सक्राइब लेने के लिए देखेंगे कैसे लेने के लिए देखिए बहुत सारी कंपणियों के गूगल पर वेबसाइट होगा रहा है, वेबसाइट पर जाएए, जिसे कमला प्रसंद, रजनी गंदा, विमल इसकी वेबसाइट पर जाएए, कॉंटेक्ट नंबर भी उस पर मिल जाएगा, और फॉर्म फिलब भी मिल जाएगा, एरिया टर डिस्टिबूशन की से एरिया के लेना, पीन कोड होगा रहना, आप डालेंगे, अगर वहाँ पर रिक्वाइर्मेंट कमपनी की रहेगे, तो आपसे कॉंटेक्ट करेगी, ठीक ह यही सारी चीज़े नहीं आपको दिए, वीडियो अच्छे लगे, तो लाइक करिए, नया है तो चानल को सब्सक्राइब जरू करिए, फिल मेल देगली वीडियो में, तब तक के लिए नमाश्कार आएगे,